Hello friends, welcome back to my channel. I am Manojkumar और दोस्तों बात करेंगे App_Composer से रिलेटेड एक और टॉपिक की। टॉपिक अगर पीछे के देखोगे जहां पर हम कंटिन्यूअसली आगे बढ़ रहे हैं तो भाई हम बात कर रहे हैं किसकी, relationships की। तो relationship क्या होती है तो आपको बेहतर पता है क्योंकि आपने पीछे के सेशंस देखे। कितने टाइप की होती है भाई ये भी आपको क्लियरली पता है कितने टाइप की होती है। बट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं किसकी, parent child relationship को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उसके नीचे बात करूं तो डायनेमिक चॉइस लिस्ट जो है उसको भी डिस्कस कर चुके हैं कि भाई ये दोनों relationships कैसे बनती हैं और बन के कहां दिखती हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं Reference Relationship और एम टू एम मतलब Many to Many relationship की अगर मैं बात करूं तो भाई कंसेप्ट काफी कंफ्यूजिंग है और मैंने काफी रिसर्च किया, काफी पता किया, काफी सारे डॉक्यूमेंट पढ़े, लेकिन कहीं पे भी बहुत ज्यादा डिटेल में कुछ नहीं दिया है। इवन ओरेकल के डॉक्यूमेंट्स में भी बहुत ज्यादा डिटेलिंग नहीं दी गई है। तो मैंने ऐसा सोचा कि भाई मैं अपना टाइम किल करता हूं और आपके लिए इस कंसेप्ट को पता करता हूं कि भाई ये कंसेप्ट काम कैसे करता है। फाइनली मैंने वही किया, कंसेप्ट पे पढ़ा, रिसर्च किया, एनालिसिस किया, करके देखा, प्रैक्टिस की, और जब वो कंसेप्ट मुझे क्लियर हो गया तब मैं लेके आ गया हूं आपके पास reference and M to M relationship. आप कहीं भी रिसर्च करना आपको कुछ नहीं मिलने वाला है दोस्तों इनका, केवल डेफिनेशंस के अलावा। तो अगर डेफिनेशन की बात करूं तो इन दोनों को समझने से पहले आपको कुछ कुछ और चीजें जाननी जरूरी है, तभी आप इन दोनों relationship को समझ पाएंगे। भाई पेरेंट चाइल्ड में तो कोई इशू है ही नहीं। पेरेंट चाइल्ड की अगर मैं बात करूं तो मेरे ख्याल से कोई इशू है ही नहीं। भाई मैंने बताया था एक पेरेंट होता है, उसके मल्टीपल चाइल्ड हो ही सकते हैं और उनकी डिपेंडेंसी पेरेंट के ऊपर ही होती है। पेरेंट नहीं रहेगा तो चाइल्ड भी नहीं रहेंगे। चाइल्ड का अपना कोई घर नहीं होता है, अपना कोई वर्क एरिया नहीं होता है, ठीक है, बताया था। डायनेमिक चॉइस लिस्ट ये भी बताया था कि एक ऑब्जेक्ट के किसी फील्ड को आप डायनेमिक चॉइस लिस्ट का टाइप लेकर के और किसी ऑब्जेक्ट के साथ लिंक कर सकते हो। उस ऑब्जेक्ट में, ऑब्जेक्ट मतलब टेबल भी बोल सकते हो याद करने के लिए, उस ऑब्जेक्ट में जितने नंबर ऑफ वैल्यूज होंगी वो आपको उस पर्टिकुलर फील्ड पे लिस्ट ऑफ वैल्यूज के तरीके से दिख जाएंगी। तो जब भी parent child relationship हो या डायनेमिक चॉइस लिस्ट relationship हो या नीचे की दोनों हो, जब कभी मैं कोई भी relationship बनाता हूं ना दोस्तों, तो एक relationship का टैग होता है।
एक relationship का टैग होता है। कैसे? जैसे कस्टम ऑब्जेक्ट बनाने के लिए टैग है, स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट बनाने के लिए टैग है, स्टैंडर्ड मैसेजिंग को देखने के लिए कोई टैग है, वेब सर्विस को बनाने के लिए टैग इन द सेंस एक लिंक होता है, उस पर क्लिक करोगे तो फिर उसकी डिटेल खुलती है। तो कोई भी relationship आप कैसे भी बनाओ, चाहे वो ऑब्जेक्ट पे खड़े होके पेरेंट चाइल्ड बना रहे हो, चाहे वो डायनेमिक बना रहे हो, या ये दोनों बना रहे हो, ये सारे बने कहीं से भी, लेकिन वहां पर डिटेल में आपको व्यू होता है। प्रैक्टिकल में जरूर दिखाऊंगा, तो परेशान मत होना कि सर बताए जा रहे हैं बताए जा रहे हैं, कुछ दिखा तो रहे नहीं है अभी, क्योंकि इन दोनों की बात करने वाला हूं। दो की बात हम ऑलरेडी पीछे के सेशन में कर चुके हैं, इन दो की बात करने वाला हूं, रेफरेंस की और एम टू एम की। तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा डिटेल में चलते हैं, सो that आपको पता लगे कि भैया ये दोनों relationship काम कैसे करते हैं। तो इन दोनों को अभी स्किप कर रहा हूं बिकॉज इन्हीं के लिए हम ये सारे डिस्कशंस करने वाले हैं। तो जब कभी भी अगर आपने App_Composer पे जितना मैंने पढ़ाया है उसके हिसाब से देखा होगा तो कुछ कुछ चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। जैसे एग्जाम्पल की बात करते हैं, पेजेस, पेजेस होते हैं, पता है, फील्ड्स के जस्ट नीचे पेजेस का ऑप्शन होता है। कस्टम ऑब्जेक्ट जब बनाते हैं तो क्या पहले फील्ड्स का ऑप्शन होता है, फिर पेजेस का होता है, फिर किसका होता है दोस्तों, फिर लिंक्स होते हैं, फिर सिक्योरिटीज होता है, फिर आपका स्क्रिप्टिंग के लिए होता है, ठीक है। तो पेजेस की बात करूं तो पेजेस पे जब भी आप क्लिक करोगे चार तरीके के पेजेस आपको दिखाई देंगे। कैसे? कहीं पे कुछ पेजेस लिखा रहता है, कहीं पे लेआउट लिखा रहता है, कहीं पे रीजन लिखा रहता है, लेकिन वो एक्चुअली है चार कैटेगरी का। लैंडिंग पेज पता ही है आपको, कस्टम ऑब्जेक्ट आपने बनाया लैंडिंग पेज। कोई भी फॉर्म खोलता हूं तो सबसे पहले दिख जाता है, उसको लैंडिंग पेज बोल देते हैं। अब लैंडिंग पेज पे तो पूरी डिटेल दिखाने की जरूरत नहीं होती। किसी भी रिकॉर्ड को आइडेंटिफाई करने के लिए कुछ बेसिक फील्ड्स, लाइक अगर इनवॉइस का लैंडिंग पेज बात करूं तो क्या मिलेगा, इनवॉइस की आईडी का वहां कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं है। आईडी से मुझे कुछ कर, इनवॉइस नंबर हो सकता है, इनवॉइस का टाइप हो सकता है, इनवॉइस का डेट हो सकता है, और, और क्या हो सकता है, वेंडर का नाम हो सकता है, किस डे, आ, और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है, वैलिडेट है कि नहीं, कैंसिल्ड है कि नहीं। तो ये कुछ कुछ बेसिक जो पूरी डिटेल में ना जा करके जिसमें छोटी सी बारीकी से कुछ चीजें पता लग जाए, ऐसे पेज पर हम कुछ फील्ड्स लगाते हैं, उनको बोलते हैं लैंडिंग पेज। तो लैंडिंग पेज पे कोई भी डिटेल पेज हम डिजाइन करते हैं उसका सारा डिटेल लगाने की जरूरत नहीं है। अगर एम्प्लॉय का मैं लैंडिंग पेज बना रहा हूं तो क्या करूंगा, एम्प्लॉय के लैंडिंग पेज में भाई दो दे दो, एम्प्लॉय नंबर दे दो, एम्प्लॉय का नाम दे दो, बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, फादर नेम दे दो या डेट ऑफ ज्वाइनिंग दे दो। तो इन चार चीज से मुझे पता लग जाएगा कि मुझे किस, माइट भी ये चीजें डुप्लीकेट हो सकती है, एक ही डेट पे एक ही नाम के दो बंदे होंगे बट उनके फादर नेम अलग हो सकते हैं। और मान लो लाखों करोड़ों में एक सिचुएशन ऐसी बन गई, एक ही कंपनी में एक ही नाम के दो बंदे एक ही टाइम पे ज्वाइन करें, उनके फादर नेम भी सेम है, जो कि बहुत जीरो पॉसिबिलिटी है, उनके एम्प्लॉय कोड अलग होंगे। तो कुछ कुछ ऐसी चीजें जिससे किसी भी रिकॉर्ड को इजीली आइडेंटिफाई किया जाए, वो लैंडिंग पेज पे मैं डाल देता हूँ। पता है आपको, मुझे पता है, पता है। क्रिएशन पेज, भाई कभी भी कोई भी नई एंट्री बनाने के लिए कौन कौन से फील्ड्स में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, तो वो सारे के सारे फील्ड्स टैग करता हूं मैं अपने क्रिएशन पेज पे।
डिटेल पेज, डिटेल पेज सब कुछ बन गया, समरी पे वो क्रिएशन पेज पे सब कुछ बना दिया। अब आपको देखना है हु कॉलम्स क्या थे, अटैचमेंट क्या था, करेंसी क्या थी, इसके अलावा भी कुछ एक फील्ड ऐसे जो किसी फॉर्मूला बेस हो, कुछ फॉर्मूला बेस हो कि ये दो फील्ड्स के बेसिस पे कुछ एक कैलकुलेशन हो, सबको डिटेल पेज पे दिखाई देगा और दिखाई देना चाहिए, आपको ऐसा डिजाइन करना चाहिए। डिटेल पेज भी होगा। रीयूजेबल रीजन मैंने बता रखा है कि एक ऑब्जेक्ट को जब दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ टैग करते हैं तो कौन-कौन से फील्ड आप दिखाना चाहते हो वो रीयूजेबल रीजन पर डिपेंड करता है। तो रीयूजेबल रीजन में हमेशा वो फील्ड टैग करें जो आप दूसरी जगह दिखाना चाहते हो, एक। नंबर दो, कोशिश करें वो फील्ड मैंडेटरी हो, अगर आपको दूसरे पर कहीं दिखाना है तो मैंडेटरी हो। मोस्ट ऑफ द टाइम जो नॉन मैंडेटरी फील्ड होते हैं वो नहीं दिखते हैं रीयूजेबल में टैग करने के बाद भी। ठीक है, पेजेस का टाइप समझ में आ गया। पेजेस क्यों बताए मैंने? पेजेस बताए मैंने इन तीन चीजों के लिए। ये तीन चीजें क्या हैं, कुछ नाम से समझ में आएंगी, कुछ नहीं आएंगी तो डेफिनेटली मैं बताऊंगा, एग्जाम्पल भी कराऊंगा। ऑब्जेक्ट फंक्शन क्या होता है भाई? ये ऑब्जेक्ट फंक्शन वो फंक्शन नहीं है जो डेटाबेस में फंक्शन होता है ना, कुछ रिटर्न करता है, ये वो फंक्शन नहीं है। कोरिलेट करना चाहो तो कर सकते हो कि भैया कुछ किसी चीज को मैंने क्लिक किया और उससे कुछ रेस्पॉन्स आ गया, तो कोरिलेट करना चाहो तो कर सकते हो कि फंक्शन में कुछ वैल्यू डाली और रिटर्न होके आगे। फंक्शन की बेसिक प्रॉपर्टी होती है रिटर्न करने की। तो अगर object function, new field group और सब टैब की बात करूं तो नाम आपने सुने होंगे जब भी आप App_Composer का कोई वीडियो देख रहे हो या किसी से डिस्कशन कर रहे हो या कोई डॉक्यूमेंट पढ़ रहे हो, ये तीनों चीजें आपको जरूर से जरूर कभी ना कभी टकराई होंगी। बट एक्चुअली क्या है पता तो रहता है, सब टैब पता है, एक, एक फॉर्म पे बहुत सारे टैब्स हो सकते हैं तो एक टैब को सब टैब बोलते हैं। न्यू फील्ड ग्रुप, कुछ फील्ड्स का कुछ ग्रुप हो सकता है उसको न्यू फील्ड ग्रुप बोल रहे हैं भाई। उसके बाद ऑब्जेक्ट फंक्शन, ये भी कुछ होता ही होगा, समझ में तो ऐसे ही आता है, ठीक है ना। बट अब एक एक करके समझ लो क्योंकि इनकी जरूरत पड़ेगी आपको यहां पर, इनमें, इनको समझने में इनकी जरूरत पड़ेगी। जैसे सबसे पहले बात करूंगा ऑब्जेक्ट फंक्शन। अगर मैं आपको ये बोलूं कि एक क्रिएशन पेज है और उस क्रिएशन पेज पर भाई कौन-कौन से बटन विजिबल होते हैं, उस क्रिएशन पेज पर बटन विजिबल होते हैं मेरे दो, कौन से? Save and close, save and continue, cancel, यही दिखते हैं। क्रिएट पेज पर अगर मैं बात करूं, मैं आपको देखो दिखा भी दूंगा, सेव बट, क्रिएशन वाले पेज पर मुझको यही दो तीन बटन दिखते हैं। डिटेल पे बात करूं, डिटेल पे क्या होता है? डिटेल पे क्लिक करने के लिए होता है क्लोज, क्लोज का बटन होता है। और क्या होता है? सेव का बटन हो सकता है। अगर डिटेल आपने खोल लिया, एडिटेबल मोड में खुल रहा है तो सेव का बटन हो सकता है। बट आप चाहते हो कि कुछ एक ऐसे फील्ड्स आपके उस पर्टिकुलर डिटेल पेज पर, समरी पेज पर कुछ एक फील्ड आपके साथ ऐड हो जाए। कैसे फील्ड? लाइक आपने कोई रिकॉर्ड क्रिएट किया और आप चाहते हो कि भैया इन दो फील्ड्स की कैलकुलेशन होके तीसरे फील्ड में विजिबल हो जाए जब मैं इस पर्टिकुलर बटन को दबाऊं।
समझ रहे हो? तो क्या होगा, किसी भी पर्टिकुलर फील्ड पर कोई भी फॉर्मूला या कोई भी जो एक मेथड लिखना है, एक फंक्शन लिखना है, या एक कैलकुलेशन लिखनी है, एक स्क्रिप्ट लिखनी है, वो स्क्रिप्ट तभी काम करे जब मैं किसी पर्टिकुलर बटन को दबाऊं। तो अगर मुझे अपने डिटेल पेज पर कोई भी, कोई भी बटन की फंक्शनैलिटी ऑन करनी है, कोई बटन बनाना है, चाहे वो कुछ भी हो, लेट से कुछ ऐसा हो सकता है, अगर एग्जांपल की बात करूं जो हमने पीछे देखा, हमने एम्प्लॉय बनाया है, हम एम्प्लॉय पे कुछ सोच सकते हैं कि अगर मैं यहां पर क्लिक करूं, ये कमीशन इसका प्रिंट होके आ रहा है, मैं चाहता हूं इस बटन पे क्लिक करूं तो कमीशन डिस्क्रिप्शन में भी सेट हो जाए। या कुछ मैंने ऐसे लिख दिया है कि अगर किसी का परसेंटेज is greater than 30 हो तो ये मैसेज इस फील्ड में आ जाए, अगर उसका कमीशन लेस देन इतना हो तो यहां पे प्रिंट हो जाए, ये वैल्यू ऐसी हो ग्रेटर देन हो तो इनवैलिड हो जाए, ये हो तो ये हो, ऐसा हो वैसा हो, वैलिड हो जाए। और ये सब तब हो जब मैं बटन दबाऊं, किसी पर्टिकुलर बटन को दबाऊं। तो किसी भी डिटेल पेज पर, किस पेज पर, डिटेल पेज पर, समरी पेज पर अगर मैं कोई बटन फंक्शनैलिटी ऑन करना चाहता हूं तो वो बटन मेरे एज ए फंक्शन, यहां पे ध्यान देना है, क्योंकि बटन क्यों ला रहा हूं, उस बटन पे मैं कुछ करवाना चाहता हूं, उस बटन पे कुछ ऐसी फंक्शनैलिटी ऑन करना चाहता हूं जो बेसिक स्टैंडर्ड फॉर्म पे नहीं है, बेसिक डिफॉल्ट पेजेस लेआउट पे नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, मैं भाई एक बनाऊंगा क्या, ऑब्जेक्ट फंक्शन, ऑब्जेक्ट फंक्शन बनाऊंगा और उसको टैग कर दूंगा अपने डिटेल पेज पर, और उस ऑब्जेक्ट फंक्शन पर क्या होना चाहिए वो लिखूंगा मैं अपनी स्क्रिप्ट में, ग्रूवी स्क्रिप्ट में। मैं आपको जरूर से जरूर दिखाऊंगा, बट क्यों बता रहा हूं, आपको ये नाम पता होना चाहिए ऑब्जेक्ट फंक्शन क्या है। ऑब्जेक्ट फंक्शन वो है जिसमें मैं बटन बना करके कुछ करवाना चाहता हूं अपने पेज पर, तो वो मैं करवा सकता हूं ऑब्जेक्ट फंक्शन से। ऑब्जेक्ट फंक्शन नाम जरूर है, बट ये एक बटन को इनेबल कर देता है, बटन बना देता है, जो भी नाम आप दोगे उसका बटन बना देगा। क्लियर है? न्यू फील्ड ग्रुप क्या है? अगर मैं न्यू फील्ड ग्रुप की बात करूं तो भाई न्यू फील्ड ग्रुप है मेरा, जब मैं अपना क्रिएशन पेज बनाता हूं, ध्यान से समझो दोस्तों, क्रिएशन पेज बनाता हूं तो मैं क्या करता हूं, सबसे पहले तो मैं डिफॉल्ट लेआउट पेजेस पे क्लिक कर देता हूं, तो ये चार तरीके के डिफॉल्ट लेआउट बन जाते हैं। फिर मैं क्रिएशन पे जाता हूं, समरी पे, सॉरी क्रिएशन पे जाता हूं, उसको एडिटेबल मोड में खोलता हूं, और जो फील्ड्स मुझे चाहिए क्रिएशन पे, जो चीज जो फील्ड मैंने भाई मैंडेटरी की है वो तो ऑटोमेटिक आ जाते हैं, बट जो मैंडेटरी नहीं है वो ऑप्शनल पड़े रहते हैं। तो कुछ नॉन मैंडेटरी फील्ड्स को भी मैं चाहता हूँ क्रिएशन फील्ड पे लगाना, बट ये तो एक तरीका हुआ, ये तो मैं कर ही सकता हूँ। फिर इसकी जरूरत क्या पड़ गई? इसकी जरूरत ये पड़ गई दोस्तों कि अगर मान लीजिए मैंने, क्योंकि एग्जाम्पल एम्प्लॉय का कराया क्योंकि समझने में बहुत ईजी होता है, अगर मैं ये बोलूं कि एम्प्लॉय की बेसिक इंफॉर्मेशन तो इस वाले रीजन में आए, ऐसे करके ये फॉर्म है, लेट से एक फॉर्म है, इस रीजन में तो आए बेसिक इंफॉर्मेशन, इस रीजन में आए उसकी एड्रेस इंफॉर्मेशन, इस रीजन में आए उसकी बैंक डिटेल। अगर इस तरीके के रीजंस मैं अपने क्रिएशन फॉर्म पर क्रिएशन फॉर्म पर बनाना चाहता हूं तो वो बनता है न्यू फील्ड ग्रुप से। आई थिंक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। न्यू फील्ड ग्रुप क्या रहा, फील्ड्स की ग्रुपिंग करके सिस्टम बना रहा है आपके लिए लेआउट। आई थिंक फंक्शन क्या कर रहा है, बटन बना रहा है। न्यू फील्ड ग्रुप क्या कर रहा है भाई, फील्ड्स की ग्रुपिंग कर रहा है, फील्ड्स की ग्रुपिंग कर रहा है। जब आप न्यू फील्ड ग्रुप बनाओगे तो वो पूछेगा आपसे कि क्रिएशन पेज जो आपने बनाया उसमें आपने 25 फील्ड 25 फील्ड सेलेक्ट किए, इनमें से कौन से वाले को किसमें रखना है और उसको नाम क्या देना है। तो ये अगर इस तरीके से ग्रुपिंग करनी है कि बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ आ जाए, एड्रेस इंफॉर्मेशन यहाँ आ जाए और आपका पर्सनल डिटेल समथिंग यहाँ आ जाए और बैंक डिटेल यहाँ पे आ जाए या उसके ईपीएफ का अकाउंट डिटेल यहाँ आ जाए, किसी भी तरीके से क्रिएशन पेज तो आप बना, मतलब ये तो एक सिंपल सी बात होगी, क्रिएशन पेज बनाया, सारे फील्ड पटक दिए, भर दो भाई, ऊपर नीचे भी है तो भी भर दो, तो भर तो देंगे ही, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक अच्छे डेवलपर का काम होता है लेआउट, डिजाइन, प्रेजेंटेशन अच्छा करना, तो वो इससे होता है न्यू फील्ड ग्रुप। कहाँ होता है ऑप्शन, कहाँ होता है भाई? ऑप्शन होता है क्रिएशन पेज जहां पे होता है, जहां क्रिएशन पेज को एडिट करने जाता हूं उसके जस्ट नीचे एक छोटा सा बटन होता है फाइल का, फाइल से एक शॉर्टकट सा बना होता है, गौर से देखना मैं दिखाऊंगा जरूर, एक छोटा सा बटन बना होता है तो उससे ये बनता है। करके दिखाऊंगा, डोंट वरी, करके दिखाऊंगा, अभी समझा रहा हूं। सब टैब्स, सब टैब क्या है, नाम से पता लग रहा है क्या है सब टैब। भाई सब टैब है कोई भी पेज, उस पे कुछ कुछ इंफॉर्मेशन टैब्स में सेव्ड है। लेट्स से एग्जांपल बात करता हूं, जैसे ये न्यू फील्ड ग्रुप तो क्रिएशन पेज पे आ गया, डिटेल पेज पे चलते हैं, इस पे बात कर रहा हूं डिटेल पेज, सब टैब की बात कर रहा हूं डिटेल पर, न्यू फील्ड की बात करिए क्रिएशन पर, डाउट नहीं होना चाहिए। सब टैब्स बनाने जा रहा हूं तो टैब्स में दिमाग में होना चाहिए कि अच्छा ठीक है भाई, ये इंफॉर्मेशन मुझे इस पे रखनी है, ये इंफॉर्मेशन मुझे सब टैब पर रखनी है। सब टैब बना रहा हूं तो क्लियर होना चाहिए कि इसका रीजन क्या होगा, इसका लेआउट क्या होगा, इसका डिजाइन क्या होगा, कहां से लेके आने वाला हूं। तो मैं अपने डिटेल पेज पर सब टैब्स भी बना सकता हूं। सब टैब्स में मैं अलग अलग इंफॉर्मेशन फीड कर सकता हूं एक ही फॉर्म के ऊपर। कहां दिखते हैं सब टैब? ये तो हो गया क्रिएशन पेज। डिटेल पेज पर भी जैसे अगर मैं बात करूं डिटेल पेज पे बात करूं तो इस तरीके से लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास ऑप्शंस होते हैं और सबसे नीचे लिखा होता है ऐड सब टैब। एक सब टैब ऑलरेडी बना होता है जिसपे आपने डिफॉल्ट डिटेल पेज का लेआउट बनाया है, जिसको समरी भी बोलते हैं, वो समरी सब टैब बोलते हैं। बाकी सब टैब आप बना सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अब मैंने सब टैब क्यों बताया? सब टैब मैंने बताया इसलिए क्योंकि जब आप Reference Relationship की बात करोगे, जब आप Many to Many relationship की बात करोगे, तो सब टैब पिक्चर में आएगा ही आएगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे किस किस चीज की बात की आपसे, नॉर्मल से डिस्कशन में relationship, दो relationship मेरी अभी भी पेंडिंग है, reference and M to M जो हमने डिस्कस नहीं करी, उनको डिस्कस करने के लिए ये सारा तामझाम हमने फैलाया सो दैट आप वो समझें कि ये, ये, ये क्या होते हैं और पेजेस के लेआउट पर कहां पर कौन सी चीज फिट होती है, कौन सी चीज कहां मिलती है, ये आपको पता होना चाहिए। तो होपफुली ये जो डिस्कशन है ये आपको समझ में आया होगा। आगे के सेशंस जरूर देखने जहां पर बात करूंगा मैं Reference Relationship की, कैसे सब टैब आपको हेल्प करेगा, कहां पे relationship दिखेगी। नो डाउट थ्योरी भी करा रहा हूं, प्रैक्टिकल भी कराऊंगा, तो आपको सीक्वेंस में देखना है सब कुछ। वीडियोस पर नंबर भी मिल रहे हैं आपको, किस सीक्वेंस में वीडियोस देखने हैं उसी सीक्वेंस में आपको अपना कोर्स कंप्लीट करना है। हिंदी में मिल रहा है, बहुत बेसिक और समझदारी के साथ मिल रहा है, लेमैन टर्म के एग्जाम्पल्स के साथ मिल रहा है। और मेरी जो कोशिश है ना दोस्तों, ये तभी सफल होगी जब आप मुझे सपोर्ट करोगे। नो डाउट आप सपोर्ट करते भी हो, बट अपने भाई को और ज़्यादा प्यार देने के लिए यार अपनी लोकेशन ऐड करो, अपनी कहाँ से देख रहे हो अपना नाम टैग करो, किस कंपनी में आप हो वो टैग करो, सो दैट तुम्हारे भाई को पता तो पड़ सके कि आप लोग अपने भाई को देख कहाँ से रहे हो, किस कंपनी से देख रहे हो, किस लोकेशन से देख रहे हो। मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को शेयर करें, वीडियोस को शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो पढ़ना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके साथ शेयर करें। फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। Thank you so much, keep watching, keep supporting, take care, bye bye.